हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर स्वागत है आप सभी का LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों BA 1st year के लिए राजनीतिक सिद्धांत अर्थात Political Theory पर एक फिर से नया सेशन लेकर आए हैं दोस्तों, जिसमें आज हम बात करेंगे सत्ता पर। जी हाँ दोस्तों, सत्ता के इंपॉर्टेंट टॉपिक। इससे पहले दोस्तों हम जो है शक्ति पर एक टॉपिक पर एक लेक्चर ले चुके हैं। उसमें हमने पूरे विस्तार से डिस्कस करने का प्रयास किया, समझने का प्रयास किया है कि शक्ति क्या होती है, उसका अर्थ, विशेषता, महत्व, उसके प्रकार। तो विभिन्न अर्थों में जो है हमने शक्ति समझने के साथ ही साथ में दोस्तों आज जो है हम सत्ता पर डिस्कस करेंगे। सत्ता जो है कि शक्ति से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष दोनों रूपों से कहीं ना कहीं संबंधित रहती है, है ना। तो इसलिए मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि अगर अभी तक आपने शक्ति वाला सेशन अर्थात कि इससे जो पहले हुआ है, क्लास जो 11 हुई है, क्लास नंबर 11 हुई है, अगर उसको नहीं देखा है दोस्तों तो पहले उस सेशन को देखना कंपलसरी है। उसके बाद सत्ता पर आपकी पूरी समझ बन जाएगी, है ना। डायरेक्ट अगर सत्ता वाला ये सेशन देखेंगे तो थोड़ी बहुत कंफ्यूजन आपको रह सकती है, लेकिन हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि आपका पूरा टॉपिक क्लियर हो जाए। तो दोस्तों आज के सेशन में हम जानेंगे, पूरे विस्तार से समझने का प्रयास करेंगे कि सत्ता एक्चुअल में क्या होती है, कितने प्रकार की होती है और कौन-कौन सी सीमाएं इस पर रहती है, अर्थात कि कौन-कौन से ऐसे प्रतिबंध है जो सत्ता को निर्धारित करते हैं या कार्य करने में उसको प्रतिबंधित करते हैं, जिससे कि सत्ता स्वेच्छाचारी ना हो जाए। क्लियर है दोस्तों? आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो अगर देखा जाए तो ये टॉपिक आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए सेशन के लास्ट तक बने रहें, कृपया करके सेशन के लास्ट तक बने रहें और एक बार इसको अच्छे समझने का प्रयास करें। मैं पूरे यकीन से बोलता हूं दोस्तों, एक बार ये सेशन कंप्लीट होने के बाद में आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा, कोई डाउट शेष नहीं बचेगा आपका। जो है शक्ति, सत्ता और संप्रभुता, ये तीनों टॉपिक एक साथ मर्ज है, लेकिन दोस्तों अलग-अलग लाने का मेरा उद्देश्य ये है कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि तीनों को एक साथ पढ़ाने में जो है हम स्पीड से आगे बढ़ लें और कोई पक्ष इसका थोड़ा बहुत भी छूट जाए, है ना। तो इसलिए मैं पर्टिकुलर तीनों टॉपिक को अलग-अलग करके लाया हूं, सेपरेटली लाया हूं दोस्तों। तो इससे पहले शक्ति पर डिस्कस हो चुका है, आज हम बात करेंगे सत्ता पर, और कल जो सेशन होगा दोस्तों वो होगा हमारा संप्रभुता पर। क्लियर है? चलिए तो दोस्तों आज के सेशन को हम कंटिन्यू करें उससे पहले जो नए स्टूडेंट हैं उनको थोड़ा सा बता दूं कि जो दोस्तों BA 1st year के अंतर्गत BA 1st year में जब हम राजनीति विज्ञान की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर हमें 5 सब्जेक्ट देखने को मिलते हैं, है ना। अब कुछ दोस्तों के तो यहाँ पर 2 सब्जेक्ट होंगे, 2 ही सब्जेक्ट होंगे यहाँ पर Political science के अंदर, तो वो कंफ्यूज ना हो। ये दोस्तों ऑब्जेक्टिव होते हैं, इनको लेना चाहे व्यक्ति तो ले सकता है, अन्यथा इतना मतलब कंपलसरी नहीं है, ये कंपलसरी नहीं है। लेकिन कुछ स्टूडेंटों के सिलेबस में ये पाए गए हैं, इस कारण से मैंने फर्स्ट ईयर की BA first year first year की polity के अंदर दोस्तों ये पांच सब्जेक्ट हैं जिन्हें हम यहाँ पर यूट्यूब पर ही यूट्यूब पर ही दोस्तों पूरी तरह से आपको निःशुल्क रूप से प्रोवाइड करेंगे विद नोट्स, वो भी, ठीक है ना। तो अभी हमारा सेशन जो है राजनीतिक सिद्धांत, जिसे आप अभी देख रहे हैं, ये राजनीतिक सिद्धांत अर्थात Political Theory पर सेशन चल रहा है। इसके बाद में दोस्तों हमारा भारतीय संविधान पर भी सेशन अब स्टार्ट होने ही वाला है, चूंकि हम इसका सिलेबस एनालाइज कर चुके हैं, एक दो दिन में आपको इसकी classes भी मिलना प्रारंभ हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों भारतीय राजनीतिक व्यवस्था, इस सेशन को भी बहुत जल्दी स्टार्ट करेंगे। इसके तुरंत बाद में लोक प्रशासन, लोक प्रशासन पर I think दो तीन क्लास हो चुकी है। इसके अलावा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, तो ये पांच सब्जेक्ट है जो आपको BA 1st year में पढ़ने पड़ सकते हैं। क्लियर है? और लेकिन मैं फिर बोलूंगा दोस्तों, चूंकि हम अभी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर है, ओपन प्लेटफॉर्म पर है, इस कारण से विभिन्न यूनिवर्सिटियों के बच्चे जो है हमें फॉलो करते हैं। इसलिए दोस्तों एक सतर्कता हमेशा आपको रखनी है कि आप जब भी पढ़ने बैठे तो जो टॉपिक हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं उन टॉपिकों को एक बार अपने सिलेबस से जरूर मैच कर ले, है ना। मैच करने के बाद ही आप स्टडी करेंगे तो आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगी। क्लियर है? चलिए तो दोस्तों आगे बढ़ते हुए मैं थोड़ा सा आपको प्रज्ञान हिंदी के बारे में भी बता दूं। जो मेरे दोस्त पहली बार हमें ज्वाइन कर रहे हैं, जिनको नहीं पता, सिर्फ उनके लिए, जिनको पता है वो सिर्फ एक मिनट ज़्यादा समय नहीं लूंगा उनका भी, है ना। दोस्तों प्रज्ञान हिंदी एक यूट्यूब प्लेटफॉर्म है, जैसे अभी आप सेशन देख रहे हैं LODHAJI CLASSES पर, है ना। इसी प्रकार का एक और यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है प्रज्ञान हिंदी। यहाँ पर दोस्तों हमारे ही द्वारा यूपीएससी से लेकर के यूपीएससी से लेकर के दोस्तों एसएससी पुलिस तक की तैयारी यहाँ पर निःशुल्क रूप से फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर आपको तैयारी करवाई जा रही है। लेक्चर यहाँ पर दोस्तों कंप्लीट सब्जेक्ट, सभी सब्जेक्ट के लेक्चर जो है दोस्तों यहाँ पर विद नोट्स, विद नोट्स जो है पूरी तरह से फ्री, पूरी तरह से फ्री ऑफ कॉस्ट फ्री जो है आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी प्रज्ञान हिंदी की, वहां जाकर के आप इसे विजिट एक बार जरूर कीजिए। अगर आपको वहां लेक्चर पसंद आए, अगर आपको वहां की स्ट्रेटजी पसंद आए तो उसे ज्वाइन कीजिएगा, अन्यथा कोई आवश्यकता नहीं है। यूट्यूब पे आपके पास में बहुत सारे जो है ऑप्शन है, किसी भी क्लास को आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए इसी के साथ में दोस्तों बढ़ते हैं आगे और अपने सेशन को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं BA 1st year की polity में Political Theory के अंतर्गत हमारी ये थर्ड यूनिट चल रही है, जिसमें हम अभी तक शक्ति पर बात कर चुके हैं। शक्ति पर डिस्कस हमारा हो चुका है। जो आज का सेशन है दोस्तों वो हमारा हो रहा है सत्ता पर। क्लियर है? तो Authority पर हमारा पहला सेशन होगा, इसके तुरंत बाद में नेक्स्ट सेशन जो हमारा होने वाला है वो संप्रभुता पर होगा, ठीक है, सोरेंटी पर। क्लियर है? तो इस यूनिट में हमें ओनली तीन टॉपिक पर ही डिस्कस करना है।
क्लियर है? ओनली तीन टॉपिक पर। तो दो टॉपिक हमारे आज से कंप्लीट हो जाएंगे और नेक्स्ट होगा संप्रभु संप्रभुता पर। इस प्रकार से हमारी थर्ड यूनिट भी कंप्लीट हो जाएगी। That means कि आ, कल का दिन छोड़ देंगे तो मंडे से दोस्तों हम इसकी फोर्थ यूनिट को स्टार्ट कर लेंगे, है ना, और बहुत जल्दी इसका सेशन भी कंप्लीट हो जाएंगे। ज़्यादा सेशन इसमें नहीं होने वाले हैं, मुश्किल से 25 सेशन के अंदर 25 क्लास में हम इस पूरे सब्जेक्ट को कवर कर लेंगे। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों अपने जो आज का सारांश है, अर्थात कि जो हमें आज की क्लास में पढ़ना है, देखना क्या क्या पढ़ना है, है ना। तो तीन टॉपिक पर हमारा विशेष डिस्कस होगा आज की इसमें। सबसे पहले हम जो है सत्ता के अर्थ पर बात करेंगे, उसके बाद प्रकार, और लास्ट में हम देखेंगे सत्ता की सीमाएं। क्लियर है? तो बेहतर होगा कि तीनों को हम अंदर चल के समझे बेहतर तरीके से, वहां पर एक एक करके पर्टिकुलर रूप से इसको समझे समझने का प्रयास करेंगे, क्लियर हो जाएगा। चलिए, थोड़ी प्रॉब्लम तो दोस्तों आपको यहाँ पर ये आई होगी, जब आपने इसको बुक से पढ़ा होगा, जब नोट्स में पढ़ा होगा, तो एक प्रॉब्लम देखने को मिली होगी कि जो शक्ति तक तक का तो ठीक था, लेकिन जब सत्ता पर डिस्कस होना प्रारंभ हुआ या बुक से पढ़ना प्रारंभ किया आपने, तो वहां पर आपको प्रॉब्लम देखने को मिली होगी। ये सत्ता जो है आसानी से समझ आने वाला शब्द नहीं है, लेकिन जिसने इसको व्यवहारिक रूप से, जिसने इसे व्यवहारिक रूप से व्यवहारिक रूप से जिसने समझ लिया, वो फिर अपने जीवन काल में कभी इसे भूलेगा भी नहीं, सत्ता वाले पक्ष को कभी भी नहीं भूलेगा, है ना। कुछ भी टर्म नहीं है, एक छोटी सी टर्म है, इसको ऐसे समझिए व्यवहारिक रूप से, फिर थ्योरेटिकल पार्ट हम इसका अंदर चल के देखेंगे। व्यवहारिक रूप से इसको ऐसे समझिए दोस्तों कि सत्ता जो है, सत्ता जो है एक व्यक्ति के द्वारा, एक व्यक्ति के द्वारा या व्यक्तियों के समूह के द्वारा, तो हम यहाँ पर एक व्यक्ति ले रहे हैं। एक व्यक्ति, एक व्यक्ति जब किसी अन्य व्यक्ति या व्यक्तियों पर, अन्य व्यक्तियों पर या व्यक्तियों के समुदाय पर, देखिए यहां पर एक व्यक्ति है, ये एक व्यक्ति ये अन्य व्यक्तियों के समुदाय पर जो है अपने अधिकार थोप सकता है, अपने अधिकार थोप सकता है। That means क्या कि ये अपना कोई सा भी कार्य जो ये पर्टिकुलर रूप से ना करते हो, ऐसा कार्य ये ऐसा कार्य करवा सकता हो इनसे, इतनी Power अर्थात शक्ति इसके पास में हो, शक्ति इसके पास में हो, तो उसी को दोस्तों हम यहां पर उसे सत्ता का नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं? सत्ता का। क्लियर हुआ क्या? सत्ता का अर्थ सिंपल है कि जब कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्तियों से, जब कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्तियों से प्रभावपूर्ण तरीके से अपना कार्य करवा सके और उसे उस कार्य को करने के लिए कोई मना ना कर पाए, बस वही तो सत्ता है। सत्ता मतलब Power, शक्ति का दूसरा रूप ही सत्ता है, है ना। तो आज सत्ता को आप प्रत्येक क्षेत्र में देख सकते हो। जैसे सबसे बड़ी अगर हम देखें तो एक राज्य के रूप में, एक राज्य के रूप में सबसे बड़ा सत्ताधारी कौन है दोस्तों आज? राज्य अर्थात एक देश, ठीक है ना, एक देश सबसे बड़ा सत्ता सत्ताधारी है। तो ये तो बात है वर्तमान की, ये तो वर्तमान का पक्ष है।
लेकिन जब हम बात करें, बात करते हैं इसको अगर आगे लेकर चले, मध्यकाल की बात अगर करें, मध्यकाल में अगर देखें दोस्तों, तो मध्यकाल में क्या था भारत में? भारत में विभिन्न प्रकार के राजा हुआ करते थे। राजा हुआ करते तो इस प्रकार से राजा जो हुआ करते थे वो अपनी प्रजा, देखिए पूरे पूरे एक जो भी जो एक राज्य क्षेत्र हुआ करता था उसमें सिर्फ एक राजा होता था और बाकी सब जनता होती थी, ठीक है ना। तो उस जनता से ये राजा राजा जो है अपने अनुसार अपने सभी आदेशों का पालन करवाने के लिए जनता को बाध्य कर सकता था और करता था। क्यों करता था? क्योंकि उस समय जो सत्ता थी वो उस राजा के पास हुआ करती थी। क्लियर है? लेकिन वर्तमान की बात करें तो दोस्तों वर्तमान में अब क्या हुआ, संविधान बन चुका है। अब संविधान बनने से संविधान बनने से आज भी, पहले भी देखिए सत्ताधारी एक ही था राजा, और सत्ताधारी आज भी एक ही है। कौन है? देश, मतलब संविधान अर्थात सरकार। सरकार तो जो गवर्नमेंट है दोस्तों वो आज के समय में वर्तमान में सत्ताधारी है, जो कि पूरे देश में, पूरे देश पर अपने जो भी अधिकार होते हैं या अपने जो आदेश होते हैं उन आदेशों का पालन ये करवा सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके पास में स्पेशल राइट है। किसके द्वारा मिला है वो राइट? संविधान के द्वारा। क्लियर है ना? चलिए अब इस बेसिक अंडरस्टैंडिंग के साथ में अब टॉपिक पर आगे बढ़ेंगे तो अब आपको पूरा क्लियर समझ आएगा ये। चलिए थोड़ी सी थ्योरेटिकल साथ थ्योरेटिकल बात करते करते हम साथ ही साथ में इसका व्यवहारिक पक्ष भी समझते हुए चलेंगे, जिससे कि ये पूरा क्लियर हंड्रेड परसेंट पूरा क्लियर हो ही जाएगा, कुछ भी इसमें शेष नहीं बचेगा। ध्यान से पढ़िए इसको। देखिए कानूनी शक्ति ही सत्ता है। क्या कहा गया इसमें कि कानूनी शक्ति जो होती है, देखिए कि जो शक्ति कानून से प्राप्त हुई है या कानूनी रूप से प्राप्त हुई है, जिसे कोई छीन ना सके, है ना, बेमनस्य के द्वारा नहीं, बेईमानी के द्वारा नहीं, बल्कि कानूनी रूप से जो शक्ति प्राप्त हुई हो वही सत्ता है, वही सत्ता है। वो सत्ता केवल क्या है? एक स्रोत है। सत्ता केवल एक स्रोत है, सत्ता खुद शक्ति नहीं है। सत्ता को कभी भी हमेशा शक्ति नहीं मानना चाहिए, हमेशा शक्ति नहीं मानना चाहिए, बल्कि शक्ति सत्ता का जो सत्ता है वो शक्ति का एक रूप हो सकती है। कैसे? क्योंकि भाई सत्ता के कई सारे प्रकार हैं और कुछ प्रकार ऐसे भी है जहां पर शक्ति की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है, है ना। जैसे कि चमत्कारी सत्ता। अब चमत्कारी सत्ता होती है तो वहां पर शक्ति की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है, बल्कि जो चमत्कार की आवश्यकता पड़ती है। उसके एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा जब हम प्रकारों की बात करेंगे, सत्ता के प्रकार की, तो उस प्रकारों के अंदर हम उसको और विस्तार से समझने वाले हैं, ठीक है ना। तो देखिए कानूनी जो शक्ति होती है वही सत्ता है, और सत्ता केवल एक स्रोत होती है। सत्ता की कई व्याख्याएं की गई है, लेकिन अपने सभी रूपों में सत्ता जो है शक्ति, प्रभाव और नेतृत्व से जुड़ी हुई। अब यह देखिए, सत्ता कभी भी अकेले नहीं चलती, सत्ता कभी भी अकेले नहीं चलती। इसका मतलब यह हुआ कि आ, किसी भी सामान्य व्यक्ति को सत्ता प्राप्त नहीं हो सकती।
अगर उसे सत्ता प्राप्त करना है तो या तो उसके पास में शक्ति का होना आवश्यक है, या तो उसके पास शक्ति हो, या फिर उसके पास प्रभाव हो, क्या हो, प्रभाव हो, या फिर कोई ऐसा नेतृत्व हो जो आपके पीछे जो है असंख्य जनता खड़ी हो जाए, अर्थात कि आपके एक इशारे पर जनता आपके आदेशों को मानने के लिए तैयार हो जाए। इसका मतलब होता है नेतृत्व, ठीक है ना। तो सत्ता, सत्ता निःशुल्क रूप से मिलने वाली कोई वस्तु नहीं है, बल्कि अगर सत्ता प्राप्त करनी है या फिर ऐसा कहें कि सत्ताधारी के पास में शक्ति, प्रभाव या नेतृत्व, इन तीनों में से एक का होना अति आवश्यक है, तभी उसे सत्ता प्राप्त हो सकती है। क्लियर है? चलिए तो इसी के साथ में अब आगे बढ़ते हैं। अगला है दोस्तों, इसको लेकर के कुछ विद्वानों ने परिभाषाएं भी दी है, सत्ता को लेकर कुछ परिभाषाएं भी दी है। तो यहाँ पर दो परिभाषाएं मैंने आप लोगों के लिए कोट की है, उसको भी जरा समझ लेते हैं जिससे कि आपका ये पूरा क्लियर हो जाएगा। चलिए, बायरस्टेट साहब ने कहा है, बायरस्टेट के अनुसार सत्ता सत्य के प्रयोग का एक संस्थात्मक अधिकार है, वह स्वयं शक्ति नहीं है। अब देखिए, जो यहां पर मैंने आप लोग क्या बताया था कि जो सत्ता है ये सिर्फ एक स्रोत है शक्ति का, एक खुद सत्ता जो है शक्ति नहीं है। यही बात यहाँ बायरस्टेट साहब ने कही है कि सत्ता, सत्ता एक वो शक्ति है या कहें कि एक ऐसा अधिकार है जो संस्था के रूप में मिला है उसको, जो संस्था के रूप में मिला है। वर्तमान समय में सत्ताधारी की अगर बात करें, अर्थात सत्ताधारी कौन है दोस्तों, राज्य है। और राजनीति में राज्य हम किसको बोलते हैं, एक पूरे देश को बोलते हैं। क्लियर है ना। तो वर्तमान में जो राज्य है अर्थात जो सत्ताधारी है, उसे जो सत्ता मिली है वो एक संस्था के रूप में मिली है, एक संस्था के रूप में मिली है। संस्था के रूप में कैसे कि भाई आज जो वो सत्ता बनकर सत्ता चला रहा है या कहें कि जो अपने अधिकारों का प्रयोग कर रहा है, तो वो एक संगठन के साथ मिलकर कर रहा है। एक अकेले व्यक्ति के पास सत्ता नहीं है, एक अकेले व्यक्ति के पास अधिकार नहीं है। जैसे कि अगर हम आज कोट करें कि हम भारत की बात करें, कहीं बाहर ना जाएं, सिर्फ भारत की बात करें तो दोस्तों भारत में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब होते हैं, तो क्या प्राइम मिनिस्टर अकेले पूरे देश का संचालन कर सकते हैं? क्या प्राइम मिनिस्टर को जो अधिकार दिए गए हैं क्या वो अकेले उनका प्रयोग कर सकते हैं? बल्कि प्राइम मिनिस्टर का तो कहीं से कहीं तक पूरे संविधान में कोई वर्णन ही नहीं मिलेगा। प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री का कोई स्थान ही नहीं है हमारे संविधान में, है ना। ये तो राष्ट्रपति के पीछे खड़े होकर के शासन करते हैं। क्लियर है? तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो सत्ता है, बायरस्टेट साहब के अनुसार उन्होंने कहने का प्रयास किया है कि जो सत्ता है वो सत्ताधारी को एक संस्था के रूप में प्राप्त होती है, बल्कि सत्ता को अगर हम शक्ति बोल रहे हैं तो ये सर्वथा अनुचित होगा, गलत होगा। हमेशा सत्ता शक्ति नहीं हो सकती। हाँ, शक्ति का एक रूप सत्ता अवश्य हो सकती है।
क्लियर है? चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं, एक परिभाषा और देख लेते हैं। यूनेस्को यूनेस्को ने दोस्तों, यूनेस्को ने भी अपनी एक रिपोर्ट जारी की थी। उस रिपोर्ट में उन्होंने इस सत्ता को परिभाषित करने का प्रयास किया था और वो उनके शब्दों में, यूनेस्को के शब्दों में, यूनेस्को क्या है आपको सभी जानते हैं अच्छे से, ये एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सत्ता की जो परिभाषा दी गई है उसको समझिए। सत्ता वह शक्ति है जो स्वीकृति, सम्मानित, ज्ञात और औचित्यपूर्ण हो। अब इसका अर्थ पढ़ने में समझ नहीं आएगा, इसको थोड़ा से समझ भी लीजिए। यूनेस्को की रिपोर्ट में स्पष्ट शब्दों में कहा गया है कि जो सत्ता है वह एक ऐसी शक्ति है जो स्वीकृति हो, जिसको स्वीकृति हो, स्वीकृति अर्थात जनता, जनता उसको स्वीकार करती हो, किससे? दबाव में आकर नहीं, सम्मान के साथ में स्वीकार करती हो, सम्मान भी दे और स्वीकार भी करे। तो इसका अर्थ यह है कि वह शक्ति, सत्ता जो है वो एक ऐसी शक्ति है जिसे जनता स्वीकार करती हो सम्मान के साथ में, और वो जो जिस जो शक्ति उन पर थोपी गई है जनता पर, वो वो जो है दोस्तों वास्तविक होना चाहिए, ज्ञात अर्थात वास्तविक होना चाहिए, वास्तविक होना चाहिए और साथ ही साथ में औचित्यपूर्ण हो। कैसी होना चाहिए? औचित्यपूर्ण होना चाहिए, जो जन कल्याण के लिए हो। किसके लिए हो? जन कल्याण के लिए हो। क्लियर हुआ? तो यूनेस्को की जो ये दो लाइन की जो दोस्तों रिपोर्ट थी, रिपोर्ट में जो परिभाषा दी गई थी, इस रिपोर्ट की परिभाषा का अर्थ ये निकलता है कि सत्ता जो है, सत्ता वो उस शक्ति को कहा जाएगा जिसे जनता अपने पूरे सम्मान के साथ स्वीकार करती हो, और वो शक्ति जो है वास्तविक रूप से होना चाहिए, उसमें जो है कोई दोस्तों इस प्रकार से ना हो कि उसका कोई औचित्य ना हो, है ना। और इस प्रकार की सत्ता जनता पर जन कल्याण के लिए थोपी जानी चाहिए। क्लियर हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इसका देखते हैं दोस्तों इसमें कि सत्ता, सत्ता के माध्यम से, एक मिनट थोड़ा पेन इसको साफ कर देते हैं। हम्म। सत्ता के माध्यम, माध्यम से व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के मस्तिष्क या कार्यों को प्रभावित करने में आसानी से सफलता प्राप्त कर लेता है। मतलब जब किसी के पास सत्ता होती है तो कोई भी व्यक्ति जो सत्ताधारी है, जिसके पास सत्ता है, वो, वो व्यक्ति दूसरे व्यक्तियों पर, अब ध्यान दूसरे व्यक्तियों का मतलब क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पर दूसरे व्यक्तियों का मतलब हुआ यहाँ पर जनता, ठीक है ना, जनता। तो सत्ताधारी व्यक्ति जनता पर, जनता पर या जनता के मस्तिष्क पर या जनता के व्यवहार पर, अर्थात व्यवहारिक रूप से जो वो कार्य करता है उन कार्यों को प्रभावित कर सकता है या करने में आसानी से सफलता पा सकता है। तो ये तो समझने वाली बात ही नहीं है भाई, जिसके पास अधिकार है, जिसके, जिसके पास सत्ता है, वो अपनी जनता पर, जिस पर वो सत्ता कर रहा है, जिस पर शासन कर रहा है, उन पर तो वो अपने आदेश जो है आसानी पूर्वक उन पर थोप सकता है, अपने आदेशों का पालन उससे आसानी पूर्वक करवा सकता है। इसी को तो सत्ता कहेंगे, है ना। मान लो कोई सत्ता मिल गई उसे और उसको कोई अधिकार ही नहीं है, तो वो किस काम की सत्ता।
ठीक है ना। तो यहां से I hope कि आपको ये सत्ता वाला जो पक्ष था हमारा, सत्ता वाला पक्ष था, ये क्लियर हो चुका होगा व्यवहारिक और थ्योरेटिकल दोनों रूपों से। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर जो मैंने आपको ये स्लाइड प्रोवाइड की है जिसमें थ्योरेटिकल रूप से प्रोफेशनल लैंग्वेज के साथ में कुछ पॉइंट आपको दिए गए हैं, तो ये पॉइंट जो है आपको एग्जाम में लिखने के लिए कि ताकि आपको किस लैंग्वेज में एग्जाम में आंसर राइटिंग करनी है उसके लिए दिए। क्लियर है। अब सत्ता को व्यवहारिक रूप से समझना बहुत आसान है, लेकिन उसको लिखना कैसे है ये हमारे लिए एक बड़ी मुसीबत खड़ी कर देती है, और वो कब, जब हम आंसर राइटिंग करते हैं एग्जाम में तब, है ना। ऐसे हमें कॉन्फिडेंस रहता है कि नहीं यार सत्ता शक्ति ये सब तो मुझे बहुत अच्छे से याद है, जबकि वो याद नहीं, आपको सिर्फ समझ है, आप समझते हैं उसको, उसे व्यवहारिक रूप से लिख भी सकते हैं। लेकिन, लेकिन दोस्तों जिस लेवल पर आपकी अंडरस्टैंडिंग है, जिस लेवल पर आपकी समझ है टॉपिक को लेकर के, तो उसी लेवल पर आपको जो है उस टॉपिक से संबंधित कुछ प्रोफेशनल वर्ड भी याद होने चाहिए। प्रोफेशनल लैंग्वेज में आपको वहां लिखना होगा, तब कहीं जाकर के आपको सटीक रूप से, उचित रूप से आपको कुछ मार्क्स मिल पाएंगे, अच्छे मार्क्स मिल पाएंगे। ठीक है ना। तो इस प्रकार के शब्दों का आपको इस्तेमाल करना है एग्जाम के टाइम। इसी कारण से दोस्तों देखिए यहाँ पर दो परिभाषा मैंने आप लोगों के लिए कोट कर दी है। ये दो परिभाषाएं छोटी भी है और उचित है, आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत सटीक है। ठीक है ना। और शक्ति को मैंने आपको व्यवहारिक रूप से, सत्ता को माफ करना, सत्ता को आपको व्यवहारिक रूप से मैं समझा चुका हूं। प्रोफेशनल लैंग्वेज में कैसे लिखना है आपको ये मैं आपको दे चुका हूं। छोटा सा डाटा है, ज्यादा ज्यादा लेंदी भी नहीं है जो आपको बोर करे या कुछ समझ ना आए। क्लियर है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब देखेंगे हम सत्ता के प्रकार। सत्ता के प्रकार कितने प्रकार होते हैं? तो दोस्तों सत्ता के यहाँ पर तीन प्रकार आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें पहला प्रकार होगा परंपरागत, दूसरा होगा कानूनी, तीसरा होगा चमत्कारी। अब यह तीनों प्रकारों को आप व्यवहारिक रूप से पहले समझिए, उसके बाद में थ्योरेटिकल रूप से आप अंदर स्लाइड में समझ ले, लेंगे। व्यवहारिक रूप से पहले अगर बात करें इसमें तो दोस्तों कुछ भी नहीं है। देखिए अगर आप सत्ता, आपका सत्ता को लेकर के अगर आपका दृष्टिकोण एकदम क्लियर हो चुका है तो अभी उसके प्रकारों को समझने में आपको कोई डिफिकल्टी फेस नहीं करनी होगी। देखिए परंपरागत सत्ता क्या होती है, परंपरागत सत्ता क्या होती है आप स्वयं समझते हैं इसको। परंपरागत सत्ता का अर्थ होता है कि वो सत्ता, वो सत्ता जो परंपरागत रूप से एक के बाद एक, एक के बाद दूसरे इस प्रकार से चली आ रही हो। अर्थात ये कि सत, परंपरागत सत्ता का अर्थ हो जाता है कि पहले जो सत्ता थी वो पिता के पास थी, पिता के पास थी, अब पिता के बाद पुत्र के पास, उसके बाद में उसके पुत्र के पास।
इस प्रकार से सत्ता का हस्तांतरण एक परिवार के अंदर होता चला जाता है, एक परिवार के अंदर होता चला जाता है। हालांकि इस प्रकार का हस्तांतरण या कहें कि परंपरागत सत्ता वर्तमान में देखने को नहीं मिलती है, वर्तमान में देखने को नहीं मिलती है। कारण कि अधिकतर संविधान जो है दोस्तों अब चुनावी प्रक्रिया को अपना चुके हैं, अब यहाँ पर चुनाव होते हैं। तो चुनाव होने से जनता कभी भी जो है अपना जो नेतृत्व करता होता है उसे कभी भी बदल सकती है, है ना। इस कारण से परंपरागत सत्ता का अब अस्तित्व धीरे धीरे समाप्त होता जा रहा है, धीरे धीरे समाप्त हो रहा है। भारत की अगर हम बात करें तो प्राचीन काल से लेकर के दोस्तों, भारत में प्राचीन काल से लेकर के प्राचीन काल से लेकर के आधुनिक का आधुनिक समय तक भी आपको इसके कुछ उदाहरण देखने को मिल सकते हैं। कैसे? खाली समझने की बात है, है ना, सिर्फ समझिए, अन्यथा किसी बात को ना ले, सिर्फ समझने के लिए हम यहाँ पर कुछ शब्दों का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, प्राचीन काल में प्राचीन काल में कुछ राजघराने हुआ करते थे प्राचीन काल में, ठीक है ना। तो उन राजघरानों में उस राजघराने के जो पुत्र होते थे, जिन्हें हम जिन्हें वहां राजकुमार कहा जाता था, तो पिता के बाद में उसी पुत्र को वो शासन की प्राप्ति होती थी। अर्थात क्या कि पहले पिता के पास वो सत्ता थी, उसके बाद में उसके पुत्र के पास सत्ता आ गई। क्लियर है ना। अब प्राचीन काल के बाद में जब मध्यकाल आता है दोस्तों, तो मध्यकाल में भी ऐसी ही प्रक्रिया आपको देखने को मिली। मध्यकाल में भी मध्यकाल में भी आपको यही कुछ देखने को मिला। मध्यकाल भी पूरा राजा महाराजाओं से भरा हुआ था, सुल्तानों से भरा हुआ था। तो पिता के बाद पुत्र, पुत्र के बाद में उसके पुत्र, इस प्रकार से वहां पर सत्ता का हस्तांतरण इसी प्रकार से होता चला गया। क्लियर है। तो जब एक ही परिवार के अंदर परिवारवाद जहां होता है, एक परिवार के अंदर दोस्तों जब सत्ता का हस्तांतरण होता रहे, परिवार के अंदर जब सत्ता का हस्तांतरण होता रहे, तो उसे हम कहेंगे परंपरागत सत्ता। अच्छा, आधुनिक काल को छोड़ दिया था तो दोस्तों आधुनिक काल में देखिए यार, भारत में 1947 में देश आजाद हुआ था, 1947 में देश आजाद हुआ था, है ना। तो काफी लंबे समय तक एक ही पार्टी का एक ही पार्टी का शासन एक ही पार्टी का शासन चलता रहा, ठीक है ना। और इसी बात को लेकर के हालांकि आज वर्तमान में कुछ तंज भी कसे जाते हैं, परिवारवाद जो आया है भारत में राजनीति में, भारत की राजनीति में जो परिवारवाद वाला जो चलता है वो इसी पर जो है ताने कसे जाते हैं। हालांकि इस पर हम मैटर बात नहीं करेंगे, हमारा मेन उद्देश्य है इस कथन को समझना, पॉइंट को समझना, है ना। तो परंपरागत सत्ता की जब बात कर रहे हैं हम, तो परंपरागत सत्ता का सिंपल सा अर्थ है कि जनता जनता अपने ऊपर अपने ऊपर सत्ता को किस प्रकार से ले रही है, परंपरागत रूप से ले रही है, परंपरागत रूप से ले रही है। उन्हें पता है कि आज हम पर शासन ये कर रहा है, कल वो करेगा। इस प्रकार से परंपरागत रूप से उस पर शासन व्यवस्था चली आ रही है, या कहें कि उनके आदेशों का जो पालन उन्हें करना है वो परंपरागत रूप से करना ही पड़ेगा। क्लियर है। इसमें कोई भी आम जनता से कोई भी व्यक्ति सत्ता हासिल नहीं कर सकता है।
है ना। अब एक मोटे मोटे रूप में आप इसको कानूनी सत्ता को समझिए। ये कानूनी सत्ता क्या है? तो कानूनी सत्ता के अंतर्गत हम ये बोल सकते हैं, कानूनी सत्ता ये कि जो परंपरागत सत्ता थी इसमें क्या हो रहा था दोस्तों, इसमें जो सत्ता प्राप्त हो रही थी पिता के बाद पुत्र को हो रही थी, अर्थात एक ही परिवार के अंदर सत्ता का हस्तांतरण हो रहा था। लेकिन कानूनी, कानूनी या वैधानिक सत्ता के अंतर्गत ऐसा नहीं होगा, बल्कि इसमें होगा कि जो सत्ता, जो सत्ता कानून के रूप में प्राप्त हो, कानूनी रूप से प्राप्त हो, कानूनी रूप से मतलब उसे अधिकार मिला हो सत्ता करने का, तो इसमें परंपरागत नहीं चलेगा। भाई इस हो सकता है कि इस वर्ष किसी और को सत्ता प्राप्त हो चुकी है कानूनी रूप से, अगले वर्ष सत्ताधारी बदल जाए, किसी और को कानूनी अधिकार मिल जाए, क्लियर है ना। तो इसमें कानूनी सत्ता की अगर जब हम बात करते हैं दोस्तों तो इसमें प्राइवेट भी आ सकते हैं। जैसे हम एग्जाम्पल ऐसा लेते हैं, एग्जाम्पल ले जैसे मान लो कोई एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी है जो सॉफ्टवेयर डेवलप करती है, सॉफ्टवेयर बनाती है, है ना। तो सॉफ्टवेयर बनाने वाली कंपनी ने एक ऐसा सॉफ्टवेयर बनाया जो अभी तक देश में नहीं था या विश्व में नहीं था। अब उस सॉफ्टवेयर को बनाने के बाद में वो उस पर जो है कॉपीराइट करवा लेती है या जो भी उनका ट्रेडमार्क होता है वो करवा लिया, ठीक है ना। तो उस कॉपीराइट करवाने के बाद में उसको क्या होगा कि उससे उस सॉफ्टवेयर पर, उस सॉफ्टवेयर पर उसे जो है सत्ता मिल जाएगी, उस पर अधिकार मिल जाएगा उस विशेष कंपनी को। कंपनी को वो अधिकार मिल गए किस पर, उस सॉफ्टवेयर पर, ठीक है ना। तो इससे क्या होगा दोस्तों कि जो भी इस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करेगा उसे इस कंपनी से परमिशन लेनी होगी और इस कंपनी के निर्देशों को अर्थात कंपनी के जो आदेश है उनको फॉलो करना होगा सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करने वाले को। तो यहां कुल मिलाकर ये कि जो अब इस कंपनी को जो अधिकार मिले हैं या कहें कि जो सत्ता मिली है इस सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करने वाले पर, वो कानूनी रूप से मिली, ठीक है ना। मतलब ये कोई परंपरागत रूप से चलकर नहीं आई है। तो यहां कहने का अर्थ है कि कानूनी सत्ता को कोई भी व्यक्ति प्राप्त कर सकता है, अर्थात कानूनी सत्ताधारी कोई भी व्यक्ति बन सकता है जिसमें वो काबिलियत है, ठीक है ना। चमत्कारी सत्ता तो आप स्वयं समझते हैं। चमत्कारी सत्ता क्या होती है दोस्तों, एक एग्जाम्पल वर्तमान का ही दे देते हैं। आपने सुना होगा अभी यूट्यूब पर बहुत वायरल चल रहे हैं बागेश्वर बालाजी का, बागेश्वर धाम जी का जो है अभी काफी वायरल चल रहा है। तो वहां पर हम जो है आ, उनका एक उन गुरु गुरु जी का एग्जाम्पल लेते हैं कि बागेश्वर धाम का। तो यहां पर क्या हो रहा है दोस्तों कि इनको जो मानने वाले हैं या इनके आदेशों का जो पालन करने वाले लोग हैं वो इनके व्यक्तिगत, मतलब यहां पर एक अकेले व्यक्ति, एक अकेले व्यक्ति धीरेन्द्र शास्त्री को टारगेट करके, अर्थात कहें कि धीरेन्द्र शास्त्री के व्यक्तित्व से प्रभावित होकर, व्यक्तित्व से प्रभावित होकर लोग इनके आदेशों का पालन कर रहे हैं।
यहाँ समझने का प्रयास करना, चमत्कारी सत्ता के अंतर्गत, चमत्कारी सत्ता के अंतर्गत क्या है कि न तो इनको जो यहाँ पर ये धीरेन्द्र शास्त्री हैं, बागेश्वर धाम की बात कर रहे हैं, हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, तो परंपरा, इनको कोई परंपरागत रूप से ये पद नहीं मिला, ना ही कानूनी रूप से इनको ये पद मिला है, बल्कि इनके इनके व्यक्तिगत प्रभाव के कारण इनको ये स्थिति हासिल हुई है, ये पद प्राप्त हुआ है। और इनके व्यक्तिगत प्रभाव में आकर ही जनता जनता इनके आदेशों का या कहें कि इनके जो भी सुझाव होते हैं या जो प्रवचन होते हैं उनका पालन करती है, उनका पालन करती है। क्लियर हुआ? क्यों? क्योंकि इनके व्यक्तिगत व्यक्तित्व से प्रभावित है जनता। इसी को हम यह कहेंगे चमत्कारी सत्ता। चलिए अब एक एक करके थोड़ा सा हम इनको अंदर समझने का प्रयास करेंगे, एक एक करके। परंपरागत की बात करें तो परंपरागत को थ्योरेटिकल रूप में भी एक बार देख लीजिए कि थ्योरेटिकल रूप में किस प्रकार से हमें आंसर राइटिंग करनी है एग्जाम में। दोस्तों जब प्रजा, अब यहाँ पे थोड़ा से जो शब्द है थोड़े से डिफिकल्ट देखने को मिलेंगे, लेकिन इतना कुछ डिफिकल्ट नहीं, उसको समझते हुए पढ़ेंगे तो वो भी आसान हो जाते हैं। देखिए जब प्रजा, जब प्रजा मतलब जनता या अधीनस्थ है ना, यार देखिए कोई आदेशों को कौन मानेगा, या तो जनता मानेगी या फिर ऊंचे अधिकारी के आदेशों को उसके नीचे वाला अधिकारी मानेगा, कर्मचारी मानेगा, है ना। तो इसलिए यहाँ पर जनता या अधीनस्थ का एग्जाम्पल लिया गया है। तो जब प्रजा अर्थात जब जनता या अधीनस्थ अपने उच्च अधिकारियों के आदेशों को इस आधार पर स्वीकार करते हैं कि ऐसा पूर्व से या हमेशा से होता आया है, क्लियर है? अर्थात ये कि किसी भी आदेश को मानने के लिए जो आदेश मान रहा है उसे ये पता है कि ये कार्य हमें करना होगा, अर्थात इस व्यक्ति की ये बात माननी ही होगी। क्यों? क्योंकि ये हमेशा से हमारे पूर्वज तक मानते आए हैं, इसलिए हमें जो है इसके प्रभाव में ही रहना है। तो इस प्रकार की जो सत्ता होगी वो परंपरागत कहलाएगी, वो परंपरागत सत्ता कहलाएगी। तो इस प्रकार परंपरागत सत्ता का जो अर्थ है दोस्तों वो शासन के उस अधिकार से है जो राजनीतिक शक्ति के निरंतर प्रयोग से उभरता है। किससे? राजनीतिक शक्ति के निरंतर प्रयोग से ना, निरंतर प्रयोग से। ऐसा नहीं कि आज खत्म हुआ कल कोई और आ गया, परसों कोई और आ गया, ऐसा नहीं होगा, बल्कि परंपरागत रूप से जो राजनीतिक शक्ति होगी या राजनीति का जो निरंतर प्रयोग होगा उसी से परंपरागत रूप से ये शक्ति जो है सत्ताधारी को प्राप्त होती है और इस प्रकार की सत्ता का पालन जनता करती है प्रभाव में आकर के। क्लियर है? तो इस प्रकार की सत्ता में वितरण मात्र अस्थायी रूप से होता है, ये स्वेच्छाचारी होती है। तो जी हाँ, जो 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 भी व्यक्ति इस प्रकार की शक्ति या कहें कि सत्ता, सत्ता का प्रयोग, इस कोई भी व्यक्ति जब सत्ता का प्रयोग अपने पास जो उनके पास में जो शक्ति है उसके आधार पर जब जनता से अपने अधिकार मनवाएगा या अपने आदेशों का पालन करवाएगा तो वो शत प्रतिशत स्वेच्छाचारी होगा।
स्वेच्छाचारी होगा अर्थात कि अपनी ही बातों को हमेशा मान्यता देगा और अपनी बातें ही मनवाने का प्रयास करेगा। क्लियर है? और इस प्रकार की सत्ता में जो शक्तियां होती है ना, वो मात्र अस्थायी रूप से वितरित होती है, वितरित होती है। मतलब जैसे वर्तमान में देख लें तो वर्तमान में जो हमारी शासन व्यवस्था है क्या बोलते हैं, विकेंद्रीकृत बोलते हैं। क्यों? क्योंकि सारी शक्तियां सिर्फ एक केंद्र सरकार के पास में नहीं है। अरे भाई, कुछ अधिकार जो है वो राज्य सरकारों को भी दिए गए हैं, कुछ अधिकार यहाँ पर स्थानीय सरकारों को भी दिए गए। तो इस प्रकार से जो अधिकार हैं संविधान के द्वारा उल्लेखित, उन सभी अधिकारों को पूरे इसमें बांट, पूरे प्रशासन तंत्र में बांट दिया गया है, इसीलिए विकेंद्रीकृत बोलते हैं। लेकिन जब परंपरागत सत्ता की बात करेंगे हम, तो परंपरागत सत्ता के अंतर्गत ऐसा नहीं होता है, बल्कि एक व्यक्ति या एक व्यक्तियों का एक समूह होगा, उसके पास सत्ता होगी, वो चाहेगा तो किसी को अधिकार देगा, अन्यथा नहीं देगा। इस कारण से हम बोल सकते हैं कि वो स्वेच्छाचारी होगा, ठीक है, मनमानी करने वाला व्यक्ति होगा। क्लियर हुआ? इसके बाद में दोस्तों दूसरा जो रूप आता है हमारा, दूसरा जो रूप आता है सत्ता का, वो आता है कानूनी, है ना, बौद्धिक या कानूनी। तो इसको आप सिंपल शब्दों में ऐसे समझिए कि बौद्धिक कानूनी अर्थात ये जब जनता अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके किसी के आदेश का पालन करे, बुद्धि का इस्तेमाल करके, मतलब उसके पास ऑप्शन है करे या ना करे, लेकिन जब जनता को लगता है कि नहीं यार, जो ये नियम हमें बता रहा है या जिन आदेशों का ये पालन करवाने का बोल रहा है ये बड़े उच्च नियमों में सम्मिलित है, मतलब हमें करना चाहिए। अपनी बुद्धि के आधार पर अर्थात तर्क वितर्क करके, तर्क के आधार पर जब जनता ये समझती है कि हाँ इन अधिकारों का या कहें कि इन आदेशों का पालन हमें करना चाहिए, तो उस प्रकार के जो आदेश होंगे या उस प्रकार की जो सत्ता होगी वो बौद्धिक कानूनी सत्ता कहलाएगी। और इस प्रकार की जो सत्ता होती है वो जन कल्याण के लिए होती है, लोक कल्याण के लिए होती है, अर्थात औचित्यपूर्ण होती है। कैसी होती है? औचित्यपूर्ण होती है। जनता जब समझ लेती है कि जो नियम जो नियम यहां पर स्वीकार करने के लिए कहा जा रहा है वो औचित्यपूर्ण है, है ना, उच्च नियमों में शामिल है, तो इस प्रकार की सत्ता ही यहाँ बौद्धिक कानूनी सत्ता मानी जाएगी। यह सत्ता बौद्धिक नियमों के अंतर्गत प्राप्त किए गए पदों से मिलती है। क्या कहा गया यहाँ पर? बौद्धिक नियमों, वैधानिक नियम मतलब कानूनी नियमों के अंतर्गत जो पद प्राप्त किया गया उसके द्वारा यह सत्ता प्राप्त होती है। क्लियर है? चलिए अगला पॉइंट है इसी का चमत्कारी सत्ता। तो चमत्कारी सत्ता को आप भली भांति रूप से समझ चुके होंगे, है ना। चमत्कारी सत्ता में न तो कानून सम्मिलित होता है और न ही ये परंपरागत परंपरागत सत्ता का कोई अंश भी इसमें कोई शामिल नहीं होता, बल्कि चमत्कारी सत्ता एक अलग ही प्रकार की होती है। इसमें एक अकेला व्यक्ति, एक अकेला व्यक्ति पूरी जनता पर अपनी सत्ता स्थापित कर सकता है, अपने आदेशों का पालन करवा सकता है। वो सिर्फ और सिर्फ किसके आधार पर? न तो शक्ति का इस्तेमाल करेगा वो, है ना, या कहें कि सत्ता के किसी अन्य रूप का भी इस्तेमाल नहीं करेगा। वो सिर्फ और सिर्फ अपने व्यक्तिगत, जो उसका व्यक्तिगत अस्तित्व है, उसके आधार पर या व्यक्तिगत प्रभाव के आधार पर। मतलब एक अकेला व्यक्ति जब पूरी जनता को प्रभावित कर दे अपने व्यक्तित्व से, अपनी बातों से या किसी भी प्रकार के अपने चमत्कारों से, तो उस चमत्कार के आधार पर जनता उसके आदेशों का पालन करने लग जाए, तो उसे ही हम यहाँ पर चमत्कारी सत्ता के नाम से जानते हैं, है ना। एक बार इसको पढ़ भी लीजिए तो आपको बारीकी से कंप्लीट हो जाएगा और साथ ही साथ में आपको एग्जाम में लिखना क्या है उसके लिए डाटा भी आपको यहां से मिल जाएगा। जब अधीनस्थ या जनता उच्च सत्ताधारी, है ना, उच्च सत्ताधारी के आदेशों को इस कारण न्याय संगत मानते हैं कि उन पर उन पर सत्ताधारी का व्यक्तिगत प्रभाव है, है ना। क्या कहा गया? व्यक्तिगत प्रभाव है, उस सत्ताधारी का व्यक्तिगत प्रभाव है। क्लियर है? तब इसे चमत्कारी सत्ता कहेंगे। तो इस सत्ता में प्रायः कोई प्रत्यायोजन प्रत्यायोजन नहीं होता। प्रत्यायोजन का अर्थ क्या होता है दोस्तों? प्रत्यायोजन का अर्थ होता है कि जब उच्च अधिकारी के द्वारा निम्न अधिकारी को जब कोई कार्य करने के लिए कोई कार्य सौंपा जाए, है ना, या कोई आदेश दिया जाए, तो वो होता है प्रत्यायोजन। तो प्रत्यायोजन का शब्द का इस्तेमाल इसलिए किया गया यहाँ पर कि यहाँ पर जो जो कर्मचारी होते हैं, जो कर्मचारी होते हैं वो एक सेवक के रूप में कार्य करते हैं, किसी प्रत्यायोजन के कारण नहीं। तो प्रत्यायोजन क्या कि उच्च अधिकारी के द्वारा आदेश दिया गया है तो निम्न अधिकारी को वो कार्य करना ही पड़ेगा, तो ऐसी यहाँ पर कोई कंडीशन नहीं होती है। जो इसके कर्मचारी होते हैं वो कर्मचारी एक सेवा भाव के रूप में कार्य करते हैं यहाँ पर। क्लियर है? तो इसमें अधीनस्थ करिश्माई या आदर्शवादी व्यक्तित्व के कारण आदेशों का पालन करते हैं कि जो अधीनस्थ जो आदेशों का पालन कर रहे हैं वो किसी विशेष चमत्कार के कारण या फिर अपने आदर्शवादी व्यक्तित्व के कारण आदेशों का पालन करते हैं। That's all. ये तीनों प्रकार मात्र ये सत्ता के थे जो कि सिंपल वे में थे, इसमें कुछ भी ऐसा डिफिकल्ट जैसा कुछ नहीं था। क्लियर है? तो दोस्तों अब देखिए यहां पर अब एक टर्म और निकल कर आती है कि ठीक है, अभी तक हमने जो सत्ता को समझा, सत्ता के प्रकारों को देख लिया, सत्ता की बात तो हमने बहुत कर ली, लेकिन अब हम थोड़ा सा वर्तमान में आ जाते हैं और वर्तमान में आकर के देखें कि अगर सत्ता वास्तविक रूप से इसी प्रकार जो हमने पढ़ी है अगर ऐसी ही है तो कोई भी व्यक्ति जिसके पास आज वर्तमान में सत्ता है वो इसका मिसयूज कर सकता है, है ना, अनुचित प्रयोग कर सकता है। जन कल्याण के लिए प्रयोग ना करते हुए वो स्वयं को शक्तिशाली बनाने के लिए प्रयोग कर सकता है। और एक समय ऐसा आ सकता है जब वो स्वेच्छाचारी हो जाएगा, है ना, और विश्व के अन्य देशों की जनता को भी परेशान कर सकता है फिर वो शक्तिशाली बनने के बाद, क्योंकि मनुष्य की जो इच्छाएं होती है वो कभी भी सीमित हो ही नहीं सकती है, वो तो असीमित होती है। एक को प्राप्त करने के बाद में उसकी इच्छा और प्रबल हो जाती है, वो फिर किसी और को प्राप्त करना चाहता है। तो कहने का अर्थ सिंपल सा ये है कि सत्ता सत्ता के साथ में सीमाओं का होना अति आवश्यक है। सत्ता पर एक लगाम लगना आवश्यक है। सत्ता समझ लीजिए एक भागता हुआ घोड़ा, अब उस घोड़े को अगर लगाम नहीं होगी उसके मुंह पर तो बताइए क्या उसे कोई कंट्रोल कर पाएगा? बिल्कुल नहीं कर पाएगा। तो उसको एक लगाम होना उसके लिए बहुत आवश्यक है। तो ये सत्ता जो भागता हुआ घोड़ा है, इस पर एक लगाम होना बहुत जरूरी है और उसी लगाम पर हम यह बात चर्चा करने वाले हैं। अगला होगा हमारा सीमाएं, है ना। तो सत्ता पर कौन-कौन सी सीमाएं आरोपित की जाती है या की जानी चाहिए जिससे सत्ता का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ जन कल्याण के लिए ही हो, जनता की भलाई के लिए ही हो। तो इस प्रकार की कुछ सीमाएं हैं दोस्तों, है ना। तो कुछ पॉइंटों के माध्यम से मैं आपको यहाँ बता देता हूँ जिससे कि आपको समझने के लिए भी आसान हो जाएगा और साथ ही साथ में एग्जाम की आंसर राइटिंग के लिए भी आपको डाटा अवेलेबल यहाँ से हो जाएगा। देखिए, सत्ता के प्रयोग पर अनेक प्रतिबंध होते हैं जिससे उनका मनमाना प्रयोग ना किया जा सके। यह प्रतिबंध प्राकृतिक, उद्देश्यगत, आंतरिक, बाहरी और प्रक्रिया संबंधी भी हो सकते हैं। अब देखिए, पहले तो चारों पॉइंटों को ओपन कर लेते हैं, उसके बाद पेन लेते हैं, व्यवहारिक रूप से इसको समझते हुए कंप्लीट करते हैं। सत्ता के प्रयोग पर, सत्ता के प्रयोग पर वर्तमान की बात करें दोस्तों, यहाँ पर आप वर्तमान की बात कर रहे हैं, है ना, वर्तमान की बात कर रहे हैं क्योंकि प्राचीन समय में और मध्यकाल में तो जो सत्ता होती है, जो सत्ता होती थी वो हमेशा स्वेच्छाचारी ही थी, स्वेच्छाचारी ही थी, ठीक है ना। वर्तमान में स्वेच्छाचारी सत्ता नहीं है, बल्कि ये संवैधानिक सत्ता है, अब कानूनी सत्ता है। क्लियर है? तो कानूनी सत्ता के साथ में प्रतिबंध हमेशा साथ चलेंगे। क्यों चलेंगे? क्योंकि कानूनी रूप से जिसको सत्ता प्राप्त हुई है कहीं वो स्वेच्छाचारी ना बन जाए, इसके लिए उसके साथ में हमेशा कुछ प्रतिबंध अवश्य होते हैं, जिससे जिससे सत्ताधारी उसका प्रयोग मनमाने ढंग से ना कर सके। ये प्रतिबंध जो होते हैं वो प्राकृतिक, उद्देश्यगत, आंतरिक, बाहरी और प्रक्रिया संबंधी हो सकते हैं। जो जिन प्रतिबंधों की हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं, ऐसे प्रतिबंध दोस्तों प्राकृतिक उद्देश्यगत, मतलब एक प्राकृतिक उद्देश्य से, मतलब एक उद्देश्य से ऐसे प्रतिबंध सत्ता पर आरोपित किए जा सकते हैं और वो प्रतिबंध आंतरिक भी हो सकते हैं, बाहरी भी हो सकते हैं और जो प्रक्रिया हो रही है, जो कार्य हो रहा है उससे संबंधी भी हो सकते हैं, ठीक है ना। तो किसी भी राजनीतिक व्यवस्था को यह अधिकार नहीं हो सकता। देखिए प्रतिबंध समझिए, पहला प्रतिबंध यहीं पर ही कि कोई भी, चाहे कोई भी शासन व्यवस्था हो, कोई भी राजनीतिक व्यवस्था हो, उसे यह अधिकार नहीं हो सकता है कि वह व्यक्ति को उसके कुछ अधिकार अधिकारों से वंचित कर दे। कुछ अधिकार जैसे भाई जीवन जीने का अधिकार, कोई भी राज्य, कोई भी राजनीतिक सत्ता किसी भी व्यक्ति से जीवन जीने का अधिकार नहीं छीन सकती। सामान्य स्वतंत्रता जो होती है दोस्तों, स्वतंत्रता का अधिकार उसे नहीं छीना जा सकता। सीमित संपत्ति से भी वंचित नहीं किया जा सकता, ठीक है ना। तो ये विशेष रूप से क्या है, ये जो है प्रतिबंधित तो है सत्ता पर, एक राजा पर जो सत्ताधारी है उस पर कुछ प्रतिबंध लगाए गए हैं कि भाई आप सामान्य जनता पर सत्ता कर रहे हैं लेकिन आप पर कुछ प्रतिबंध होंगे और कुछ प्रतिबंध की ही यहाँ पर हमने बात की है, जैसे कि जीवन का अधिकार है प्रत्येक व्यक्ति को, स्वतंत्रता का अधिकार है है ना, और संपत्ति का अधिकार है। तो इस प्रकार से कुछ सीमित रूप से इन अधिकारों से आप जो है जनता को वंचित नहीं कर सकते। और इसके अलावा और भी बहुत सारे अधिकार है, है ना, तो वो आगे आने वाले सेशनों में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि जनता के पास में कौन कौन से मौलिक अधिकार है, पूरे मूल अधिकार फंडामेंटल राइट्स पर हम पूरे विस्तार से चर्चा करेंगे जब कोई सेशन पर डिस्कस करेंगे तब। क्लियर है? तो ये सत्ता कैसी होती है दोस्तों? ये सत्ता पर जो होते हैं वो प्राकृतिक सीमा है। कौन सी सीमा? भाई जीवन जीने का अधिकार प्राकृतिक रूप से मनुष्य को मिला हुआ है, स्वतंत्रता का अधिकार प्राकृतिक रूप से मिला हुआ है, सीमित संपत्ति का अधिकार भी प्राकृतिक रूप से मिला हुआ है। तो इसलिए कहा गया कि जो ये प्रतिबंध है ये प्राकृतिक प्रतिबंध है। कौन से प्रतिबंध है? प्राकृतिक प्रतिबंध है। क्लियर है? प्रत्येक व्यवस्था कार्य संचालन के लिए अनेक नियम, उपनियम, नीतियां नीतियां या योजनाएं निर्धारित करती है। काय के लिए देखिए, कोई भी व्यवस्था हो, चाहे वो सरकार हो चाहे वो कंपनी हो, अब हम कानूनी की बात कर रहे हैं, कोई भी व्यवस्था हो वो अपना कार्य को अच्छे से संचालित करने के लिए कुछ नियम बनाती है, कुछ उपनियम बनाती है, कुछ योजनाएं बनाती है, कुछ नीतियां बनाती है। क्लियर है ना? तो ये जो नियम, उपनियम, नीतियां और योजनाएं हैं, ये योजनाएं भी तो दोस्तों सत्ता को सीमित करती है। भाई कुछ नियम बने किसी शासन व्यवस्था के अंदर, तो वो नियम भले ही जनता के लिए बनाए गए हो, लेकिन क्या उन नियमों का, जो नियम शासन ने बनाए हैं, सत्ता ने बनाए हैं, क्या सत्ता उन नियमों का उल्लंघन कर सकती है क्या? भले ही जनता के लिए वो नियम बनाए गए हो, लेकिन जनता को तो उसका पालन करना ही करना है उन नियमों का, योजनाओं का या सीमाओं का, जो भी उनकी नीतियां बनी उनका। लेकिन साथ ही साथ में प्रशासन अर्थात सत्ताधारी भी उन नियमों का उल्लंघन नहीं कर सकता। इसीलिए यहाँ पर कहा गया है कि जो नियम, उपनियम, नीतियां या योजनाएं बनती है वो भी सत्ता के लिए क्या है दोस्तों, सीमाएं हैं या फिर कहें कि प्रतिबंध है। क्लियर है? तो अतः राजनीतिक चिंतन की सार्थकता सत्ता के सामर्थ्य प्रदान करने तथा साथ ही उस पर सीमाएं लगाने में ही है, जिससे सत्ता जनहितकारिणी स्थिति में बनी रहे अर्थात जन कल्याण के लिए कार्य करती रहे। क्लियर है? जन कल्याण के लिए, जनहितकारिणी अर्थात जन कल्याण के लिए कार्य करने वाली संस्था को ही हम क्या कहते हैं, जनहितकारिणी संस्था। I hope कि अभी तक ये टॉपिक पूरा क्लियर हो चुका होगा। सत्ता से संबंधित सभी आवश्यक तत्वों पर हमने चर्चा की है दोस्तों। सत्ता के सबसे पहले हमने सत्ता के अर्थ को समझा, उसके बाद में हमने सत्ता के प्रकारों को देखा जो कि तीन प्रकार होते हैं। उसके बाद सत्ता पर सामान्य से जो प्रतिबंध लगाए जाते हैं अर्थात सत्ता पर आरोपित सीमाएं, उन पर हमने डिस्कस किया। सामान्य सा छोटा सा टॉपिक था। इस प्रकार से हमारा ये सेशन होता है कंप्लीट आज का दोस्तों। नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट सेशन में हम इसी के एक पक्ष और है प्रभु सत्ता, है ना। तो तीन पक्षों में जो आपकी थर्ड यूनिट है, थर्ड यूनिट में तीन ही टॉपिक थे, शक्ति, सत्ता और प्रभु सत्ता। तो इन तीनों टॉपिक में से ये लास्ट वाला प्रभु सत्ता बचा है, जिस पर कल इसी as it is same time पर आपको क्लास आ, मिल जाएगी।
क्लियर है दोस्तों? अगर कोई डाउट हो तो आप बेशक होकर मुझे कमेंट कर सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। हो सकता है कि अभी अभी आप स्कूल से जो है कॉलेज में एडमिशन लिया आप लोगों ने, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी समझने में, लेकिन थोड़े से जो है पेशेंस रखिएगा, है ना। जैसे जैसे polity के सेशन आगे बढ़ते जाएंगे और कंटिन्यू आप करते जाएंगे, वैसे वैसे आपके लिए सब कुछ बहुत इजी लगने लगेगा और बहुत ही श्योरिटी के साथ में और बहुत इजी तरीके से आपको ये सारे सेशन समझ आने लगेंगे। और ये सेशन लेने के बाद में जब आप अपनी पुस्तक से भी इनको पढ़ेंगे ना, तो आप पूरे इजीली रूप से ऐसा समझिए कि मान लें कि कोई टॉपिक है जिससे आपको आज कंप्लीट करने में दो या तीन घंटे लगते हैं, तो दोस्तों ये सेशन देखने के बाद जब उसी टॉपिक को पढ़ोगे ना, तो आधे घंटे में उस टॉपिक को पूरा पढ़ के कंप्लीट कर लोगे और उससे बेहतर तरीके से समझ के उसको कंप्लीट कर लोगे, है ना। तो समझने पर फोकस करना है आपको, रटने पर फोकस नहीं करना है ना। तो जो ट्वेल्थ में किया है आप लोगों ने, है ना, उन गलतियों को वापस दोहराना नहीं है, बल्कि उन गलतियों को सुधारना है। अब यहाँ रटन विद्या को समाप्त कीजिए, आप समझने पर फोकस कीजिए, पूरा समझते हुए, सिर्फ समझना है, मैं तो बोलता हूँ याद भी करने की आवश्यकता नहीं है, बस टॉपिक को समझिए, आगे बढ़िए, समझिए, भूलिए, आगे बढ़िए। क्लियर है? जब आप एक बार टॉपिक को समझ लेते हैं तो उसे याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जब हमें उन तत्वों की जब आवश्यकता होती है तो वो अपने आप माइंड से निकल करके आने लगते हैं, अपने आप आने लगते हैं और एग्जाम में सब आपको अपने आप याद आने लगेगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। और अभी तक आप लोगों ने अगर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो मैं आपसे फिर बोलूंगा टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन जरूर कर ले, क्योंकि सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको प्रॉपर तरीके से वहीं पर प्राप्त होता है टेलीग्राम से ही। Thank you दोस्तों।